Welcome back guys, और mgci आपके लिए एक एक्साइटिंग टेस्ट लेके आया है जिससे आप अपने नीट और आईआईटी जेई में सेलेक्ट होने के सपने को साकार कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल एकदम इजी तरीके से, क्योंकि mgci आपके लिए लेकर आया है Early Bird Scholarship Test. थोड़ा एक्साइटिंग सा नाम लग रहा है ना, जानना चाह रहे होंगे कि Early Bird Scholarship Test मतलब ये क्या नई चीज mgci लेके आया, because mgci हर बार आपको चौंका देता है नए नए चीजों को लेकर आके, नई नई चीजों को लॉन्च करके। नाउ इस बार हम लेकर आए आपके लिए early bird scholarship test E B S T दो हज़ार पच्चीस। तो एक्साइटेड जानने के लिए कि क्या है ये Early Bird Scholarship Test, तो आइए मैं आपको बताता हूं कि क्या है ये। तो भाई Early Bird Scholarship Test की बात करूं तो बेसिकली ये एक ऐसा टेस्ट है जो class tenth, eleventh and twelfth standard के स्टूडेंट्स के लिए है, जिनका सपना NEET U G and I I T J E E की प्रिपरेशन है। जो NEET U G and I I T J E E के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए ये एक टेस्ट है जिससे आप पा सकते हैं हंड्रेड परसेंट तक का स्कॉलरशिप अपने कोचिंग फी में। यस एग्जैक्टली, आपने सही सुना, हंड्रेड परसेंट तक का स्कॉलरशिप, मतलब कोई फीस नहीं लगेगा अगर आप हमारा E B S T जो दो हज़ार पच्चीस हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, अगर आप इसको क्लियर कर लेते हैं। तो आइए मैं आपको डिटेल में बताता हूं कि what is this E B S T two thousand twenty five. ठीक है भाई, सबसे पहली बात, इस टेस्ट से आपको मिलेगी up to hundred percent scholarship. Now एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, मिस मत करना मेरी बात को, कि flat ten to fifty percent, flat ten to fifty percent, आप देखिए जरा, flat ten to fifty percent off in fee by just giving the online E B S T. Online E B S T exam अगर आपने दे दिया एक बार तो ten to fifty percent off तो आपको फी में वैसे ही मिलने वाला है। इमेजिन कीजिए फिफ्टी परसेंट ऑफ तो आपको वैसे ही मिलने वाला है, बट आपको पंद्रह नवंबर से पहले ये टेस्ट देकर mgci में अपने आप को एडमिशन के लिए रजिस्टर कराना पड़ेगा। आप ये E B S T का टेस्ट दें पंद्रह नवंबर से पहले डेट पर, then आप अपने आप को mgci में रजिस्टर कराएं, आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप आपके फी में वैसे ही मिल जाएगा। बट सर आप तो कह रहे हो कि हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप और अभी आप कह रहे हैं कि फिफ्टी परसेंट। यस मेरे प्यारे बच्चों, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप भी है। आप ऑनलाइन टेस्ट दें, आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। पंद्रह नवंबर से पहले अपने आप को आप रजिस्टर करें mgci में एडमिशन के लिए, एंड आप अगर आप चाहते हैं कि आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप चाहिए तो उसके अंदर एक छोटा सा आपको टेस्ट देना पड़ेगा और आप एलिजिबल हो जाएंगे हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप के लिए। क्या है, पहले जानते हैं कि टेस्ट डेट कौन कौन सी है, कौन से ऑनलाइन टेस्ट को देकर क्या हम फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप ले सकते हैं। यस, आप फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप ले सकते हो। एंड टेस्ट डेट से आपके सामने, that is thirteen October को, उसके बाद ट्वेंटी अक्टूबर को, उसके बाद three November and tenth November. अगर आप इनमें से कोई सा भी टेस्ट दे देते हैं, इनमें से कोई सा भी टेस्ट दे देते हैं जिसका टाइमिंग आप देख पा रहे हैं टेन ए एम से टेन फोर्टी ए एम तक, टेन ए एम से टेन फोर्टी ए एम तक ए एम तक अगर आप दे पाते हैं तो आप एलिजिबल हो जाएंगे फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप के लिए। ये टेस्ट आपका इंक्लूडेड नहीं है, आप इसको भी दे सकते हैं, बट ये टेस्ट फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप में नहीं है। सारे संडेज को ऑर्गेनाइज किए गए हैं आपके लिए, आप इजीली, एंड टाइमिंग आप देखें टेन से ten forty A M, exam pattern, syllabus के बारे में भी बात करूंगा, बट पहले मैं आपको बताता हूं डेट्स के बारे में, ठीक है। Now sir result किस दिन मिलेगा? हमने ये ऑनलाइन टेस्ट दिए इन डेट्स को, हमें रिजल्ट कब मिलेगा? आप जैसे ही टेस्ट सबमिट करेंगे आपका उसी टाइम आपके पास स्कोर कार्ड आ जाएगा। Score card just after submitting, score card will be available just after the submitting the test and the rank will be declared after twenty four hours. Overall rank आपका ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद मिलेगा। आपका स्कोर कार्ड जो है वो आपको इंस्टेंटली मिल जाएगा टेस्ट सबमिट होते से ही। एंड then उसके बाद mgci indore से आपको रिप्रेजेंटेटिव कॉल करेंगे और आपका परसेंटेज ऑफ स्कॉलरशिप आपको बताएंगे। क्लियर? बहुत सिंपल है, फोर्टी मिनट्स का टेस्ट देना है, संडे का दिन है, ट्राई भी कर सकते हैं तो भी कुछ नहीं बिगड़ेगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। नाउ अब कोई चाहता है कि सर फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप नहीं, मुझे तो पूरा हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप चाहिए। यस, आप हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अवेल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसके लिए छोटा सा क्या है कि भाई सबसे पहला क्राइटेरिया हम चेक करेंगे, mgci चेक करेगा कि आपने online test that is E B S T two zero two five में कितना स्कोर किया। उसके बाद आपका टेंथ बोर्ड का स्कोर अगर एप्लीकेबल है तो, because जो स्टूडेंट टेंथ से इलेवेंथ में जाएंगे उन्होंने अभी टेंथ का बोर्ड नहीं दिया होगा। अदर स्टूडेंट्स के लिए, मतलब student presently in class eleventh and presently in class twelfth, वो जो है उनका टेंथ बोर्ड का स्कोर भी देखा जाएगा। And score obtained at offline test at M G C I Indore, मतलब आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अवेल करने के लिए सिंपल से तीन बातों, आपका टेंथ का स्कोर, आपने ऑनलाइन टेस्ट में क्या स्कोर किया था, कोई से भी एक टेस्ट में, आपको सारे टेस्ट नहीं देने है ना। किसी स्टूडेंट को मन में डाउट हो कि क्या सर हमें सारे टेस्ट देने हैं, आप सारे दे भी सकते हैं, आप नहीं भी दे सकते हैं, एटलीस्ट आपको एक टेस्ट तो देना ही है, एक टेस्ट आपको देखना ही है। क्लियर? उसके बाद आप mgci में आकर अपना ऑफलाइन टेस्ट दें, जिसका लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन का है बाईस नवंबर। क्लियर? आप अगर चाहते हैं कि आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल जाए तो आपको एक ऑफलाइन टेस्ट भी देना पड़ेगा। ऑनलाइन टेस्ट से आपको मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा।
मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा फी में, और आप चाहते हो हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप या फिफ्टी परसेंट से ज्यादा स्कॉलरशिप, then उस केस में आपको एक ऑफलाइन टेस्ट देना होगा। आपके टेंथ बोर्ड का स्कोर एंड आपके E B S T two zero two five में आपने जो स्कोर किया उसका एक हम क्यूमुलेटिव एवरेज निकालेंगे, then आपको हम उसका स्कोर बताएंगे। नाउ ये जो ऑफलाइन टेस्ट होने वाला है, ये ऑफलाइन टेस्ट होगा चौबीस नवंबर को। क्लियर? आ लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन की है बाईस नवंबर एंड टाइमिंग रहेगा टेन ए एम से लेके ten forty A M. Clear है? सो हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप के लिए आपको अगर अवेल करना है तो आपको एक ऑफलाइन टेस्ट देना होगा, छोटा सा टेस्ट, फोर्टी मिनट्स का टेस्ट चौबीस नवंबर को एंड लास्ट डेट है बाईस नवंबर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। Now sir final result कब आएगा? हमने ऑनलाइन टेस्ट भी दे दिया, हमारा टेंथ बोर्ड भी स्कोर अच्छा है, हमने ऑफलाइन में भी अच्छा स्कोर किया, तो फिर आप किस बात से घबरा रहे हैं? आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप डेफिनेटली मिलेगा एंड उसका फाइनल रिजल्ट आपको मिलेगा सभी बच्चों में से मेरिट लिस्ट निकल कर, that is on thirteen November. Thirteen November को आपको फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा। Mgci के रिप्रेजेंटेटिव आपको कॉल करके बताएंगे कि यस, आपने हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अवेल कर लिया है, आप जल्दी से एडमिशन ले सकते हैं। बट आपको इन सारी चीजों के लिए फिफ्टीन नवंबर को अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा, उससे पहले, तभी आप इन सारी फैसिलिटीज को अवेल कर पाएंगे। क्लियर? Now exam pattern क्या होगा? तो क्लास टेंथ स्टूडेंट हो, क्लास इलेवेंथ हो, क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट हो, पीसीएम हो, पीसीबी हो, सभी के नंबर ऑफ क्वेश्चंस फोर्टी आएंगे। Total number of questions will be forty, total time will be forty, correct responses के लिए वन मार्क्स मिलेगा एंड नो नेगेटिव मार्किंग। इस ईबीएसटी में, इस ईबीएसटी में, E B S T is early bird scholarship test में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब आप इजीली फिफ्टी परसेंट का फी रिबेट तो आप इजीली पा सकते हैं। मैं स्टार्टिंग से कह रहा हूं कि फिफ्टी परसेंट फी तो आप केवल टेस्ट दें और टेन से फिफ्टी परसेंट के बीच में आप पाएं, आपका टेस्ट बहुत अच्छा गया तो फिफ्टी परसेंट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप फिफ्टीन नवंबर से पहले अपने आप को रजिस्टर करवा लेते हैं। ठीक, चलिए, तो सभी में फोर्टी क्वेश्चंस आएंगे। आप इसका जो डिटेल सिलेबस है वो आप हमारी वेबसाइट पे बता सकते हैं, मैं अभी बताऊंगा कैसे आपको वेबसाइट पे डिटेल सिलेबस पता चलेगा। ठीक है, चलिए, एंड सबसे इंपॉर्टेंट, जीरो फीस, कोई फीस नहीं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये टेस्ट। आपको सिर्फ वेबसाइट पर जाके क्लिक करना है एंड आपको ये टेस्ट देना है हमारी सिलेक्टेड डेट्स पे, जो हमने डेट्स आपको बताई हैं। कोई फीस नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं, नथिंग, टोटली फ्री। एंड उसके बदले में आपको मिल रहा है फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप अपने नीट जेई के सपने को साकार करने के लिए। सो, मेरे NEET and I I T J E के एस्पिरेंट्स, इंतजार नहीं करना है, इस ईबीएसटी के लिए जरूर से अपने आप को अप्लाई करना है, रजिस्टर करना है। ठीक, करना कैसे है? तो आप गूगल पे जाएं, गूगल बाबा को कहें कि M G C I dot co dot in search करके दें। आप जैसे ही M G C I dot co dot in search करेंगे, आप क्लिक करेंगे लिंक पर, आप डायरेक्ट हो जाएंगे इस तरीके के एक होम पेज पर। इस होम पेज पर आप जाकर देखें तो आपको एक यहां पर ये M G C I sat नाम से एक लिंक मिलेगा, M G C I sat. ये M G C I sat पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करते से M G C I sat पर क्लिक करते से आप पहुंच जाएंगे M G C I sat, जहां fifty percent scholarship and hundred percent scholarship आपका इंतजार कर रही है कि आओ और हमें ले जाओ। क्लियर? आप यहां पे क्लिक करेंगे अप्लाई फॉर टेस्ट, सारे इंस्ट्रक्शंस पढ़ के अप्लाई फॉर टेस्ट करें आप। आप जैसे ही करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे लॉगिन टू एप्लीकेशन में, जहां आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर के बाद आपको एक ओ टी पी आएगा, है ना। मोबाइल नंबर के बाद क्या आएगा? O T P. O T P के बाद आप अपना यहाँ पे ये जैसे ही एंटर करेंगे ओ टी पी, वेरीफाई करेंगे, आप पहुंच जाएंगे डिटेल्स में। सिंपल प्रोसेस है, कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। आप अपना यहाँ पे नेम डालें, आपका क्लास सेलेक्ट करें, ninth, tenth, eleventh, twelfth. Eleventh होंगे तो दो ऑप्शन मिलेंगे, पी सी एम या पी सी बी, मेडिकल और इंजीनियरिंग, पी सी एम, पी सी बी। आपका टारगेट एग्जाम को सेलेक्ट करें, मीडियम सेलेक्ट करें और जैसे ही आप सबमिट करेंगे डिटेल्स को फिल करके आप पहुंच जाएंगे इस विंडो पे, जहां पे दिख रहा है डेमो टेस्ट प्रैक्टिस के लिए। आप चाहते हैं कि सिर्फ प्रैक्टिस करना है मुझे, आप डेमो टेस्ट से प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप डिजायर्ड टेस्ट डेट पे टेस्ट को स्टार्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, इस विंडो में आपको मिल जाएगा आपका शेड्यूल टेस्ट का, आप शेयर कर सकते हैं, आप रिजल्ट देख सकते हैं और अपना प्रोफाइल भी चेक कर सकते हैं। यहां से ये जो इसमें तीन चार टैब दिख रहे हैं आपको, यहाँ पे आपका शेड्यूल दिखेगा, यहाँ पे शेयर करने के लिए, यहाँ रिजल्ट एंड प्रोफाइल। यानी simple mobile number and detail enter करने से भाई अगर फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिल रहा है तो फिर इंतजार किस बात का कर रहे हो? और वो फिफ्टी परसेंट हंड्रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, वो फिफ्टी परसेंट एक छोटे से ऑफलाइन टेस्ट से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट में। That means आपका NEET and I I T J E का प्रिपरेशन का कॉस्ट हो गया कितना? जीरो। क्लियर? तो इंतजार ना करें। और एज सच कोई लास्ट डेट नहीं है, रजिस्ट्रेशन का कोई लास्ट डेट नहीं, ऑनलाइन टेस्ट है। आप अपने एग्जाम डेट को टाइम से पहले भी कर सकते हैं। एग्जाम डेट्स की बात करूं, मैं दोबारा एग्जाम डेट्स बताता हूं आपको। ठीक, एग्जाम डेट्स देखिए तो यहां देखें आप thirteen, twenty, third November, ten November. इससे जस्ट पहले आप वेबसाइट पे जाएं, आप क्लिक करें, अपना मोबाइल नंबर एंटर करें, अपनी डिटेल्स फिल करें एंड आप पहुंच जाएंगे fifty percent and up to hundred percent scholarship के लिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और, है ना, छोटा सा और बात कहूंगा इसमें मैं आपसे। अब आपको यहां तक मैं लेकर आया था, ठीक, चलिए बढ़ते हैं आगे। So last date as such नहीं है, आप टेस्ट के पहले भी अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। ठीक, एंड किसी प्रकार की टेक्निकल हेल्प चाहिए, आपको कुछ टेस्ट देने में प्रॉब्लम आ रहा हो तो आप ये दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Mgci का टेक्निकल टीम आपको बिल्कुल हेल्प करेगा, आपकी खिदमत में हाजिर रहेगा। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो बिल्कुल easily hundred percent scholarship avail करें और अपने नीट जेई के सपने को पूरा करें। हमारे दोनों सेंटर्स के एड्रेस मैंने आपको दे रखे हैं यहाँ पे, Geeta Bhawan Square पर और हेल्पलाइन नंबर के साथ। इसी के साथ बने रहिएगा mgci के साथ और अब फटाफट से जाएं और फटाफट से जाके रजिस्टर करें, देखें वेबसाइट को, डेमो टेस्ट दें एंड तैयारी करें कि आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अवेल करनी ही करनी है। Thank you so much.